हेलो दोस्तों दोस्तों extra marital affair आज के टाइम पर बहुत नॉर्मल बात हो गई है। पहले के ज़माना कुछ और था जहाँ पर अपने पार्टनर के अलावा एक इंसान दूसरे को नज़र उठा के देखता नहीं था, बट अब ऐसा नहीं है। वक्त के साथ में ये अफेयर्स बढ़े हैं, इनके नंबर्स बढ़े हैं। क्यों होता है ऐसा, क्यों हो रहा है ऐसा, क्या साइकोलॉजी काम करती है इस अफेयर्स के पीछे, करेंगे इसी बारे में बात। नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है उषा, आप देख रहे हैं diltalks. अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, extra marital affair सही या गलत ये अलग चीज़ है, लेकिन ये होते क्यों हैं, आखिर क्यों लोग किसी और की तरफ झुक जाते हैं आफ्टर मैरिज? इसका सबसे बड़ा रीज़न है अपनी शादी में इमोशनली हैप्पी नहीं होना। दोस्तों, एक स्टडी बताती है कि नब्बे परसेंट अफेयर शादी के बाद लोग इसलिए करते हैं क्योंकि वो अपनी शादी में अपने पार्टनर के साथ में इमोशनली कनेक्ट नहीं हो पाते, इमोशनली हैप्पी नहीं हो पाते, उनमें और उनके पार्टनर में कम्युनिकेशन गैप होता है, वो चीज़ें डिस्कस नहीं करते, इमोशनली अलोन फील करते हैं और वो कमी को, वो खालीपन भरने के लिए उनका झुकाव कहीं और होता है, किसी और की तरफ हो जाता है। सो इमोशनली हैप्पी नहीं होना ये सबसे बड़ा रीज़न है extra marital affair का। दूसरा, फन विद सिक्योरिटी। दोस्तों, आपने ऐसे भी लोग देखे होंगे अपनी ज़िंदगी में जो अपनी शादी में अपने पार्टनर के साथ में बेहद खुश हैं, लेकिन उसके बाद भी वो अफेयर क्यों करते हैं? क्योंकि उनको अपनी शादी में कुछ एक्साइटमेंट चाहिए होता है, कुछ नई चीज़ चाहिए होती है, वो किसी की तरफ फिजिकली अट्रैक्ट हो जाते हैं, इमोशनली उनको किसी से कोई मतलब नहीं होता। ये लोग खासकर अपना अफेयर एक मैरिड के साथ में डेवलप करते हैं। क्यों? क्योंकि मैरिड के साथ में उनको एक सिक्योरिटी मिलती है, क्योंकि वो भी इंसान मैरिड है तो वो फ्यूचर में कभी भी इस इंसान को डराएगा नहीं, धमकाएगा नहीं, ब्लैकमेल नहीं करेगा कि तेरी फैमिली को बता दूंगी या बता दूंगा, क्योंकि वो खुद भी मैरिड है, उसको फिक्र है अपनी शादी की। तो ये दो लोग जो अफेयर करते हैं वो सिर्फ इंजॉयमेंट के लिए करते हैं, एक दूसरे के तरफ अट्रैक्ट हो जाते हैं इसलिए करते हैं। बेसिकली I can say कि गंदी मेंटालिटी इनके पीछे काम करती है। तीसरा, एक मैरिड आदमी बहुत अच्छे से जानता है कि एक औरत को खुश कैसे रखते हैं। दोस्तों देखिए क्या होता है, जो लोग बहुत लंबे टाइम से मैरिड हैं, जिनकी एज ज़्यादा है, ऑब्वियसली वो बहुत लंबे टाइम से एक औरत के साथ में रह रहे हैं जो उनकी वाइफ है, उसके साथ में रहकर उनको बहुत कुछ सीखने को मिलता है, उनको समझ में आता है कि औरत को कैसे हैंडल किया जाता है। दो मेंटेलिटी होती है, एक तरफ एक बहुत ज़्यादा कनिंग, बहुत ज़्यादा मैच्योर, बहुत ज़्यादा चालू आदमी और दूसरी तरफ एक कम उम्र की एक नासमझ सी लड़की। सो, ये कॉम्बिनेशन अक्सर होता है extra marital affair में, जहाँ एक आदमी एक लड़की को अच्छे से हैंडल करना जानता है, उसको ये भी पता होता है कि कल को अगर वो लड़की सीरियस हो गई शादी के लिए तो ये सिर्फ रोकर दिखा देगा, ज़माने के ज़माने के नाम पर डरा देगा, फैमिली के नाम पर डरा देगा और ये छोटी सी बच्ची डर कर रह जाएगी। तो इस तरीके से ऐसे लोगों के लिए बहुत ईजी होता है एक लड़की के साथ में अफेयर डेवलप करना, और ये ज़्यादातर लड़कों के साथ में ही होता है, वही ऐसा करते हैं, लड़कियां नहीं करती। सो, ये तीन वो मेंटेलिटी हैं जिसके चलते लोग extra marital affair कर लेते हैं। पहला, अपनी शादी में खुश ना होना। दूसरा, दोनों लोग इंजॉयमेंट चाहते हैं शादी के बाद अपनी शादी को बनाए रखते हुए। तीसरा, एक आदमी को लगता है कि वो एक छोटी सी कम उम्र की लड़की को ईजिली you know attract कर सकता है, काबू में कर सकता है, इसलिए। इसके अलावा एक एडवाइस मैरिड औरतों के लिए कि कभी भी अपने पर्सनल इश्यूज मैरिड मैन के साथ में डिस्कस ना करें, वो चाहे आपका कितना भी अच्छा फ्रेंड क्यों ना हो, क्योंकि जो ज़्यादातर मैरिड मैन होते हैं वो आपके दुख में आपको एक इमोशन से भरा हुआ कंधा दे देंगे जिस पे आप सर रखकर रो पाएँ। वो आपको सॉल्यूशन नहीं देंगे, आपको अपनी तरफ अट्रैक्ट करेंगे, बातों में बहलाकर फुसलाकर, और आपको पता भी नहीं चलेगा। सो, कभी भी अपने जो पर्सनल इश्यूज़ हैं किसी मैरिड के साथ में, किसी मैरिड मैन के साथ में डिस्कस ना करें। होप ये वीडियो आपको पसंद आएगी। फिर मिलूंगी किसी और टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए नमस्ते।